अपडेट रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें।
Prime 18news channel अब नेट विजन केबल नेटवर्क पर 707 नंबर पर उपलब्ध।
नौनिहालों को मिलता गुणवत्ताहीन मध्यान्ह भोजन, साथ ही मासूम धोते अपनी थाली। एक शाला एक परिवार में स्थित शासकीय प्राथमिक शाला एवं शासकीय माध्यमिक शाला ग्राम पंचायत चंद्रपुरा में नौनिहालों को मिलता है गुणवत्ताहीन मध्यान्ह भोजन। इस बारे में बच्चों से बात की गई तो उन्होंने बताया कि खीर कभी बिना शक्कर कभी बिना दूध के दी जाती है, दो रोटी एवं पतली दाल दी जाती है। साथ ही इस बारे में जब प्राथमिक शाला के प्राचार्य मलखान प्रसाद कुम्हार से बात की गई तो उनके द्वारा झूठ बोलते हुए बताया गया कि बच्चे थाली नहीं धोते हैं, जबकि उन्हीं के साथ खड़े हुए उन्हीं के सामने बच्चों ने बताया कि प्रतिदिन थाली हम लोग ही धोते हैं, रसोईया या किसी अन्य के द्वारा थाली नहीं धोई जाती है। हम लोग खाना खाने के बाद अपनी थाली स्वयं धोते हैं। इस विद्यालय में मध्यान्ह भोजन एसएमसी के द्वारा बच्चों को दिया जाता है, जबकि शासन द्वारा शिक्षा विभाग में सर्वाधिक बजट खर्च किया जाता है, जिसकी उपयोगिता एवं गुणवत्ता में कोई सुधार होने का नाम नहीं है। कोई बात नहीं पैच कोई नई बात नहीं है कि इस विद्यालय में ऐसा हो रहा है। लगभग बच्चों के साथ जो देश की महाभावी कर्णधार है उसके साथ ऐसा किया जा रहा है, इसकी कल्पना कर पाना संभव नहीं लगता। साथ ही जब बच्चों के सामने विद्यालय के प्राचार्य एवं शिक्षक के झूठ बोलेंगे तो वह लोग बच्चों को क्या अच्छे विचार एवं संस्कार दे पाएंगे। यह बात भी समझ से परे है, क्योंकि कोई नई बात नहीं है। ऐसे मामले अक्सर देखने को मिलते हैं। इस पाठशाला के कक्षा छठवीं के विद्यार्थी हरिओम घोष एवं नैन्सी घोष कक्षा सातवीं की छात्र ने बताया कि पतली दो रोटी पतली दाल मिलती है। इस विद्यालय के कई छात्र पैच इस विद्यालय के कई छात्र छात्राओं ने इस बात की पुष्टि करते हुए बताया कि वाकई में इस विद्यालय में हम लोगों को गुणवत्ताहीन भोजन मिलता है। इस बारे में जब अनुविभागीय डॉक्टर अभिजीत सिंह से बात की गई तो उन्होंने बताया कि जानकारी अभी प्राप्त हुई है, जांच करवाता हूं, अगर सही पाया गया तो सख्त कार्रवाई की जाएगी। डॉक्टर अभिजीत सिंह, अनुविभागीय अधिकारी राजस्व तहसील जतारा।
कौन से स्कूल में पढ़ते हो बेटा?
माध्यमिक।
माध्यमिक शाला कौन से गांव की?
चंद्रपुरा।
अच्छा, आपको मध्यान्ह भोजन में खाना मिलता है?
सर,
खाना कैसा मिलता है?
सर दाल आ, कभी मंगलवार को सब्जी पूरी मिल जाती, हाँ खीर पूरी मिल जाती है। और खीर में कभी करनी होती,
शक्कर नहीं होती,
कम कम होती है।
अच्छा, और थाली खाने के बाद कौन धोता है?
सब हम लोग ही धोते हैं हाँ सर।
रोज? अच्छा, और रोटी वगैरह कितनी मिलती है? पेट भर मिलती है कि नहीं?
जिसको सर जिसको जितनी खानी हो
हाँ देते हैं। अच्छा, ठीक है।
सर ये विद्यालय का नाम क्या है?
माध्यमिक शाला चंद्रपुरा ई पी है।
अच्छा आप यहाँ पर एक साल एक पर सर आप यहाँ पर किस पद पर पदस्थ हैं?
हाँ एक शाला एक परिसर। हम माध्यमिक शिक्षा के सर प्रभारी हैं।
प्रभारी हैं।
जी।
अच्छा यहाँ पर जो बच्चों को मध्यान्ह भोजन मिलता है इसके अंदर ये खाना खाने के बाद बच्चों की थाली वगैरह कौन धोता है?
जी। रसोइयाँ धोती हैं।
हैं?
रसोइयाँ जो खाना बनाता है।
रसोइया? वो धोते हैं।
जी।
क्यों बच्चों कौन धोता है थाली तुम लोग खाना खाने के बाद?
कौन धोता है थाली?
हैं? सर
रसोई बना खाना बनाती सर। आप आप जिन्ना आओ तो उन्ना वेद होती और और पिती दिन बच्चा धोते नहीं धोती।
हाँ।
बच्चा धोत पिती दिन।
अच्छा बच्चा धोते हैं।
हाँ सर।
आप लोग धोते हो ना?
हाँ सर।
फिर यार।